हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार। जापान एक ऐसा देश जो प्लेट बाउंड्री पर सिचुएटेड है, डियर उस प्लेस पे अगेन earthquake ने हिट करा और इस केस में जापान के कुछ एरियाज में सुनामी का फॉर्मेशन हुआ और यह सुनामी ईश्वर की कृपा रही कि भाई अपने मैक्सिमम पोटेंशियल से उस एरिया को हिट नहीं कर पाई, केंद्र से काफी दूर रही और यही कारण बना कि आज जापान फिर से एक बार सुरक्षित स्थिति में बना हुआ है। आइए सबसे पहले खबर पर नजर डालते हैं और उसके बाद इस बारे में भी चर्चा करेंगे कि एग्जैक्टली क्यों कहा जाता है जापान को एक ऐसी भूमि जो भूकंप और ज्वालामुखी गतिविधियों का केंद्र है, और साथ ही इस बारे में भी चर्चा करेंगे कि ये वो स्थान कौन सा है। काम की बात यह है कि हम उस स्थान के बारे में इसलिए भी जानना चाहते हैं डियर, आज से पहले उस स्थान पर वॉल्केनिक इरप्शन से नए आइलैंड का भी फॉर्मेशन हुआ था। आइए सबसे पहले खबर पर नजर डालते हैं, जहां पर खबर यह आई कि मंगलवार की सुबह सुबह अचानक जापान के एक द्वीप के समीप earthquake महसूस करा गया, भूकंप के झटके महसूस करे गए और टोक्यो के जो मौसम विज्ञान एजेंसी है, संस्थान है, उनके द्वारा यह बताया गया कि मंगलवार की सुबह लगभग 5.9 मैग्नीट्यूड का अर्थात तीव्रता का एक भूकंप टोक्यो के दक्षिणी भाग में महसूस करा गया। प्राइमरली जब यह भूकंप आया, उस भूकंप के हिट करने के साथ ही यह बता दिया गया था कि भाई इस एरिया में सुनामी की संभावना है, अर्थात लोगों को तटीय क्षेत्र से हटाने का कार्य शुरू कर दिया गया था। यहां पर एक बात और जानने योग्य है कि जापान के जिस दक्षिणी भाग में भूकंप की चर्चा हम कर रहे हैं, वे द्वीप वास्तविकता में इजू द्वीप के नाम से जाने जाते हैं। और इस इजू द्वीप का अगर मैं आपको लोकेशन बताऊं तो जापान में कुल मिला के चार मेजर जो है वो आइलैंड्स दिखाई देते हैं। इसमें आपको होन्शू, होकाइडो, शिकोकू और क्योशु जो द्वीप दिखाई पड़ते हैं, उनमें से जो टोक्यो वाला एरिया है, खासकर यहां वाला जो एरिया है होन्शू द्वीप में यह आता है, और इसके दक्षिणी भाग में सिचुएटेड कुछ आइलैंड्स में अगर मैं नाम लूं तो जो इजू द्वीप समूह है, यहां पर भूकंप के जो है वो झटके मेनली महसूस करे गए थे। और इन झटकों का अगर मैं केंद्र की चर्चा करूं तो यहां यह बताया गया कि जो इस, इसका एग्जैक्ट केंद्र था वो प्रशांत महासागर की ओर जो प्लेट है वहां पर सिचुएटेड था और इसकी गहराई लगभग बताई गई कि यह 10 किलोमीटर गहराई पर स्थित था। अर्थात यह भूकंप वास्तविकता में बहुत अधिक गहराई पर सिचुएटेड, बहुत अधिक गहराई पर उत्पन्न होने वाला भूकंप नहीं था।
अब यह तो हुई खबर की बात, यह तो हुई वह बात जो प्राइमा फेशिया में प्रथम दृष्टि में हमें दिखाई देती है। लेकिन डियर, जिस एरिया में यह वोल्केनिक इरप्शन हुआ है, यहां ध्यान से देखें, जो इजू द्वीप अभी चर्चा में आपको दिखाई पड़ रहा है, डियर ये आइलैंड वोल्केनिक एक्टिविटीज से भी रिलेटेड है, ज्वालामुखीयता से भी रिलेटेड है। और अभी से कुछ समय पहले ही यह खबर भी आई थी कि लगभग इसी एरिया के आसपास नए द्वीपों का भी फॉर्मेशन हो गया था, नए द्वीपों की भी उत्पत्ति हो गई थी। रीजन यह रहा था कि इस एरिया में वोल्केनिक इरप्शन से इतने मैसिव अमाउंट में मैग्मा निकला कि वो सागर की सतह के ऊपर आ गया। जरा इमेजिन करिए इस कंडीशन को। जापान एक ऐसा देश जो भूकंप और ज्वालामुखियों का देश कहलाता है। इवन फूड सिक्योरिटी के लिए, खाद्यान्न की आपूर्ति के लिए जापान के पास वास्तविकता में कृषि भूमि नहीं है। और यह देश सी फूड पर इस कदर डिपेंड है कि इसे कुरिल द्वीप जैसे छोटे द्वीप समूहों के लिए भी इवन रशिया के साथ राइवलरी मेंटेन करनी पड़ती है। वेल हंटिंग तक करने के लिए मजबूर रहा जापान आज के समय फिर से टेक्टोनिक एक्टिविटीज के कारण भूकंप फेस कर रहा है। अब जरा इस बात पर आए कि भाई ये एग्जैक्टली टेक्टोनिक एक्टिविटीज हैं क्यों जापान में, जरा ध्यान से समझिएगा। पीछे दिए हुए इस नक्शे को देखें, आप यहां कोई बात नोटिस कर पाएंगे। जो मेजर कॉन्टिनेंट्स आपको दिखाई देते हैं, चाहे वह उत्तरी अमेरिका हो, चाहे वह दक्षिणी अमेरिका हो, या फिर हो अफ्रीका का हिस्सा, या फिर एशिया और यूरोप की बेल्ट, ये सारे ही जो हिस्से हैं ये वास्तविकता में एक प्लेट पर सिचुएटेड हैं। इसे प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी अर्थात प्लेट विवर्तीकरण के सिद्धांत से समझाया जाता है कि ये जो प्लेट्स हैं, ये जो हिस्से हैं, ये हिस्से मूव करते हैं और इन्हीं मूवमेंट के कारण एरियाज में जो वोल्केनिक एक्टिविटीज है अर्थात ज्वालामुखी गतिविधियां ये आती हैं और साथ ही भूकंपों का निर्माण भी होता है, उनकी उत्पत्ति भी होती है। अब इस बात को समझिए कि ये जो प्लेट्स हैं, इन प्लेट्स में भी कुछ हॉटस्पॉट हैं जहां पर देश आते हैं और वो प्लेट्स काफी तेजी से मूव भी करती है। जापान एक ऐसा देश है जो लगभग लगभग तीन बड़ी और दो माइनर इवन प्लेट्स के बीच में सिचुएटेड है। जरा पीछे देखिए, आप नजर दौड़ाएंगे तो आपको एक बात स्पष्ट होगी कि एक मेजर प्लेट आपको यहां दिखाई देगी जिसे प्रशांत महासागर की प्लेट कहा जाता है, पैसिफिक ओशन की प्लेट कहा जाता है। इसी तरीके से ये वाला जो हिस्सा आपको दिखाई देता है इसे यूरेशियन प्लेट कहते हैं। डियर, इसमें एशिया और यूरोप आते हैं। और इसी तरीके से इन दो प्लेट्स के बीच में इन्हीं के टूटने से माइनर प्लेट्स का फॉर्मेशन हुआ और यह काफी क्रूशियल है। जरा देखिए, यहां आप पाएंगे कि जो अखोटस की प्लेट है, ये अखोटस का एरिया बेसिकली एक सी है और ये एक ओशनिक प्लेट है। इसी प्लेट पे आधा जापान और इसी प्रकार से जापान का जो आधा बचा हुआ हिस्सा है, ये हिस्सा फिलीपींस की प्लेट के साइड से जो है वो टिल्टेड है, ये उसकी सीमा पर स्थित है। और इन्हीं प्लेट्स में जापान का बिल्कुल दक्षिणी भाग, जहां आपको येंगित्सी प्लेट और साथ में जो अमूर प्लेट है, इनके किनारे दिखाई देते हैं। अर्थात प्राइमरली जो कहा जाता है कि जापान दो प्लेटों के बीच में स्थित है, रियलिटी में जापान की टेक्टोनिक स्थिति यानी कि विवर्तनिक स्थिति इससे कहीं ज्यादा जटिल है। यहां जो प्राइमा फेशिया में दिखता है कि एशिया और पैसिफिक ओशन, प्रशांत महासागर की प्लेट में दिखाई देने वाला जापान रियलिटी में माइनर प्लेट से भी काफी ज्यादा अफेक्टेड होता है, इस पर काफी ज्यादा प्रभाव पड़ता है। और ये माइनर प्लेट्स इन प्लेट्स में होने वाले अर्थात मेजर प्लेट्स में होने वाले चेंजेस के कारण बहुत शिफ्टली जो है, बहुत फास्टली जो है अपने आप को शिफ्ट करती हैं। इस स्विफ्ट मूवमेंट के कारण जापान में लगातार आपको बीते वर्षों में भूकंप दिख चुके हैं और यही यहां की ज्वालामुखी गतिविधियों को भी अभिप्रेरित करती है, इसे जो है वो प्रोएक्टिव इस एरिया में कर देती है। जापान के लिए क्रूशियल है ये कंडीशन और आपके लिए भी है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से खासा जरूरी। घटना ये अच्छा है, ये पॉजिटिव है कि घटना ने किसी भी प्रकार की जन हानि नहीं की, लेकिन definitely exam point of view से इस चीज को अगेन चर्चा का विषय बना दिया है। अब अगर आप तैयारी कर रहे हैं UPSC की और आपको चाहिए है क्वालिटी एजुकेशन, तो जरा ध्यान से सुनिए। StudyIQ के जो प्रीमियम प्रतिज्ञा प्लस बैचेस हैं, अर्थात वो बैचेस जो UPSC की तैयारी तो कराते ही हैं, साथ ही आपके लिए 100% फ्री है, क्योंकि इन बैचेस में प्री क्वालिफाई होने पर आपकी 100% फी वापस कर दी जाएगी। और इतना ही नहीं, आप प्री क्वालिफाई करने के लिए क्रिस्टल क्लियर और रॉक सॉलिड रहें, इस उद्देश्य से हर हफ्ते इनमें टेस्ट भी ऑर्गेनाइज कराए जाएंगे और टेस्ट में मोटिवेशन के फॉर्म में 11,000 का कैश प्राइस भी दिया जाएगा जो स्टूडेंट फर्स्ट रैंक लाता है। साप्ताहिक टेस्ट में फर्स्ट रैंक लाकर आप 11,000 का कैश प्राइस और साथ ही वो स्किल, वो नॉलेज गेन कर पाएंगे जो आपके UPSC के प्री को क्वालिफाई कराने में आपकी हेल्प करेगी। Mains residential programme pre qualify होने पर आपको प्रदान किया जाएगा बिना किसी कॉस्ट के। फी तो रिटर्न हो ही चुकी होगी, आपको StudyIQ दिल्ली बुलाएगा ताकि आपके मेंस के रिगार्डिंग अदर सारी चीजें कवर कराई जा सके। याद रखिए, इस बैच में एनरोल करने के लिए आपको जो है वो ए के लाइव कोड का यूज करना है। जो सामने दी हुई प्राइस है ये तभी आपको देखने को मिलेगी जब आप सेल एंडिंग की डेट से पहले इसे ज्वाइन करें और साथ ही ए के लाइव कोड का यूज करें।
इन्हीं सारी सुविधाओं के साथ आपके लिए ज्योग्राफी ऑप्शनल का सेपरेट बैच भी उपलब्ध है और अगर आप तैयारी करना चाहते हैं मेरे साथ ज्योग्राफी ऑप्शनल की तो डियर आप इन बैचेस का पार्ट बन सकते हैं 24 मंथ की एक्सटेंडेड वैलिडिटी के साथ, only by using AK live code. और यह भी ध्यान लीजिए कि ये बैचेस जो है टेक्निकली आपके लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल इसीलिए भी होंगे क्योंकि ऑप्शनल का बैच ज्वाइन करने पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एनसीईआरटी का कोर्स भी प्रोवाइड करा जाएगा along with the test series. So अगर आप इसी प्रकार से ज्योग्राफी ऑप्शनल पढ़ना चाहते हैं, और साथ ही यह भी ध्यान रखिए कि geography optional is one of the most important और ऐसे ऑप्शंस में से एक है जो UPSC के प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन को खासा डोमिनेट करता है। इस ऑप्शन को लेने पर 30 से 35% क्वेश्चंस जो डायरेक्टली ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट से बिलोंग करते हैं, they were like a peanut for you, आपके लिए बेहद आसान होने वाले हैं। कारण आप लगभग 5 माह लगातार ज्योग्राफी को as a optional subject honours level के अप्रोच से पढ़ेंगे तो डेफिनेटली ये प्रश्न आपके लिए बेहद ही आसान होंगे। सो, इस उम्मीद के साथ कि आने वाले समय में मैं आप सभी आईएएस एस्पिरेंट्स को इन बैचेस में देखने वाला हूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day, thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.